हेलो स्टूडेंट्स, मैं पीयूष राजपूत और आपका अपना चैनल piyush coaching classes। जैसे बच्चों हमारी casestudy क्वेश्चंस की सीरीज चल रही है और हम अपने चैप्टर alcohols, phenol और ईथर के पैसेज कर रहे थे, उसी को आगे बढ़ाते हैं और एक मज़ेदार पैसेज आज फिर से करते हैं और देखते हैं पैसेज नंबर 36 क्या कहता है। कह रहा both alcohols and phenols are acidic in nature, but phenols are more acidic than alcohols. Acidic strength of the alcohols mainly depends upon the inductive effect. तो जो बच्चों एसिडिक नेचर आप कैसे निकालोगे, तो मैं पहले एक आपको एक एग्जांपल लेके समझाता हूँ। देखो बच्चों, एसिडिक स्ट्रेंथ निकालने के लिए सबसे पहला आपका स्टेप होता है कि आप उसका कॉन्जुगेट बेस बनाएं। जैसे मैं वाटर की मान लो पहले कंपेयर करा रहा हूँ आपको मेथेनॉल से, तो पहला स्टेप क्या है, आप उसमें से एक H प्लस को निकाल दो, यानी कि एक कॉन्जुगेट बेस आप बना रहे हो, तो ये बनेगा H O minus C S three O minus बन गया। यानी कि आप देखो कि किसका कॉन्जुगेट बेस स्टेबल है, जिसका भी कॉन्जुगेट बेस स्टेबल होगा वो उतना ही ज़्यादा एसिडिक होगा। अब देखो H, H का जो इफेक्ट होता है हम उसे ज़ीरो मान के चलते हैं, तो इस पर तो कोई नहीं है, जबकि ये जो सी एस थ्री है बच्चों ये आपका प्लस आई इफेक्ट देता है, यानी कि ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉनिक डोनेटिंग ग्रुप की तरह काम करता है, यानी पर ओ माइनस को और इलेक्ट्रॉन दे रहा है। यानी कि आप ऐसा समझ लो जिसके पास कोई चीज़ होती है अगर हम उससे वो गेन करें तब उसकी स्टेबिलिटी बढ़ती है, लेकिन अगर किसी पर है वो उस चीज़ को आप और बढ़ाओ और बढ़ाओ तो उसकी स्टेबिलिटी क्या हो जाती है, कम। जैसे सपोज करो एक भिखारी है, उसको पैसे की ज़रूरत है, आप उसको पैसे देते हो तो उसकी स्टेबिलिटी बढ़ती है, लेकिन अगर बेचारे के पास थोड़े बहुत वो पैसे हैं उसे भी छीन लो तो बेचारा अनस्टेबल हो जाता है। तो यानी कि जिसके पास जो चीज़ कम है आप उसे वो दें तो स्टेबिलिटी बढ़ती है, जिसके पास वो बहुत ज़्यादा है उससे ले तो स्टेबिलिटी बढ़ती है। तो इस पर निगेटिव था और आप और निगेटिव दे रहे हो तो इसका मतलब ये अनस्टेबल हो रहा है। तो कौन ज़्यादा स्टेबल हुआ, ये। तो जो जितना ज़्यादा कॉन्जुगेट बेस स्टेबल होगा वो उतना ही ज़्यादा एसिडिक होगा। क्लियर है इतनी बात। अब जैसे मैं इसको कंपेयर कर देता हूँ फिनॉल से, तो देखो बच्चों फिनॉल आपका ये हो गया ओ एच, कंपेयर कर रहे हैं C S three O H से। अब सबसे पहला स्टेप तो आपको वही पता है कि इसका कॉन्जुगेट बेस बनाएं। तो जब इसका कॉन्जुगेट बेस बनाते हैं तो बनता है फिनॉक्साइड आयन और इधर बनेगा आपका C S three O minus. यानी कि एक पर तो देखो रेजोनेंस स्ट्रक्चर बन रहे हैं, आर एस बन रहे हैं, जबकि दूसरे पर प्लस आई इफेक्ट है, वो स्टेबिलिटी घटा रहा है। यानी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर स्टेबिलिटी बढ़ा रहे हैं, दूसरी तरफ स्टेबिलिटी घट रही है। तो कौन ज़्यादा स्टेबल हुआ, तो ये ज़्यादा स्टेबल हुआ। तो जो जितना ज़्यादा स्टेबल होगा बच्चों वो उतना ही ज़्यादा एसिडिक होगा। तो एक बात तो समझ में आ गई कि एसिडिक नेचर जो है वो डिपेंड किस किस पर कर रही है, तो जो प्लस आई है वो घटा रहा है, माइनस आई बढ़ाएगा, आर एस बढ़ाएंगे, माइनस एम बढ़ाएगा जबकि प्लस एम घटाएगा। तो ये सारे के सारे फैक्टर एसिडिक नेचर पर चेंज करने वाले हैं। क्लियर है इतनी बात? चलो, तो मैंने क्या बताया कि आप कॉन्जुगेट बेस बनाएं, कॉन्जुगेट बेस बनाने पर उसकी स्टेबिलिटी को चेक करें और फिर बताएं कि कौन ज़्यादा एसिडिक है। तो acidic strength of phenol depends upon the combination of inductive और रेजोनेंस। बिल्कुल सही बात है, इंडक्टिव और रेजोनेंस दोनों पर डिपेंड करती है। And position of the benzene ring, electron withdrawing group increase the acidic strength, बिल्कुल सही है, और phenol, where is the electron donating group decrease. Electron donating group घटाने का काम करता है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप बढ़ा रहे हैं। जो मैं कह रहा हूँ जिस पर जो है उससे लें तब उसकी स्टेबिलिटी बढ़ेगी। And phenol is a weaker acid than carboxylic acid. Phenol जो है वो बीकर एसिड है किससे? कार्बोक्सिलिक से। ओके, क्वेश्चन पर आते हैं। कह रहा phenols are highly acidic as compare to alcohols. मैंने बताया उसका रीज़न, रीज़न क्या होगा, तो फिनॉक्साइड आयन की रेजोनेटिंग स्टेबिलिटी, जो फिनॉक्साइड आयन है वो रेजोनेंट स्टैब्लिश करता है, जिसकी वजह से बच्चों वो ज़्यादा एसिडिक है और उसका कॉन्जुगेट बेस ज़्यादा स्टेबल है। क्लियर है इतनी बात? ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। The correct order of acidic strength. देखो बच्चों, मैंने बताया था ये चीज़ आपको प्लस आई शो कर रही है, ये आपके रेजोनेंस दिखा रहा है, लेकिन जो ये क्लोरीन है बच्चों, ये देखो दो इफेक्ट शो करता है, प्लस एम और माइनस आई। तो ध्यान रखना इसका जो माइनस आई इफेक्ट होता है वो इसके प्लस एम पे डोमिनेट करता है ये, तो ये माइनस आई दिखा रहा है। क्लियर है इतनी बात? तो जो माइनस आई है वो क्या काम करेगा, वो आपकी एसिडिक नेचर को बढ़ाएगा, एसिडिक नेचर को बढ़ाएगा। मैंने बताया ना, माइनस आई बढ़ा रहा है, प्लस आई घटा रहा है। फिनॉक्साइड आयन यानी उसके रेजोनेंस भी बढ़ा रहे हैं, तो सबसे ज़्यादा आपका फोर्थ हुआ, फिर थर्ड एंड फर्स्ट, सबसे कम ये है, तो fourth, third, first and second. कोई दिक्कत तो नहीं। क्या बात याद रहेगी कि पहले की अगर हमारे पास क्लोरीन यानी हैलोजन्स हैं तो माइनस आई इफेक्ट डोमिनेट करता है प्लस एम पर। क्लियर है? वरना हमेशा मेसोमेरिक इफेक्ट डोमिनेट करता है, लेकिन हैलोजन के केस में माइनस आई करता है। फिनॉक्साइड आयन स्टेबलाइज हो रहा है किसकी वजह से? रेजोनेंस की वजह से, जिसकी वजह से वो ज़्यादा एसिडिक है। चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहा compound that does not liberate CO2 on treatment with aqueous sodium bicarbonate solution. देखो बच्चों, जो आपके फिनॉल हैं यानी कि कार्बोलिक एसिड होते हैं, phenol is a weaker acid than carbonic acid, यानी कि अब ये लिखा हुआ है कि जो फिनॉल है वो हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड से बीकर एसिड है, कार्बोक्सिलिक एसिड से बीकर एसिड है, इसका मतलब वो CO2 नहीं निकालेगा, तो कंपाउंड लिबरेट नहीं करेगा CO2। उसका रीज़न है उसका पुअर एसिडिक नेचर शो करना। चलो अब पूछ रहा most acidic in the following. अब देखो ये NO2 आपका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, ये बात तो कंफर्म है, इन तीनों जगह पर लग रहा है, इस पर नहीं है, तो ये तीनों इससे तो ऊपर होंगे, इतनी बात तो कंफर्म हो गई। अब देखो जो NO2 है वहाँ पर ऑर्थो पर, और जो मेसोमेरिक इफेक्ट होता है बच्चों वो डिस्टेंस पे नहीं डिपेंड नहीं करता, ये डिस्टेंस इंडिपेंडेंट है, ये ध्यान रखोगे। क्या है? डिस्टेंस इंडिपेंडेंट, डिस्टेंस पर डिपेंड नहीं करता। लेकिन ऑर्थो पर अगर आप देखोगे तो इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाती है। क्या हो जाती है? इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्डिंग, जिसकी वजह से बच्चों ये थोड़ा सा कम एसिडिक होता है, किस वाले से? पैरा से, क्योंकि मेटा पर तो एम लगता ही नहीं है, इस पर तो आपका माइनस आई लगेगा, तो इन दोनों का तो कोई लेना ही नहीं है। यानी कि ऑर्थो जो होता है थोड़ा सा, थोड़ा सा कम एसिडिक होता है, किससे? पैरा से। तो सबसे ज़्यादा आपका जो एसिडिक होगा बच्चों वो पैरा होगा, पैरा के बाद ऑर्थो होगा, और फिर आपका मेटा, और फिर आपका फिनॉल होगा। तो ये आपका सीक्वेंस है। तो सबसे ज़्यादा एसिडिक आपका कौन हुआ? फिनॉल। इतनी बात क्लियर हो गई। मैंने क्या बताया, जब भी एसिडिक नेचर देखनी हो तो पहले कॉन्जुगेट बेस बनाएं, फिर stability of conjugate base check करें, उसकी स्टेबिलिटी डिपेंड कर रही है माइनस आई के डायरेक्टली, माइनस एम के डायरेक्टली और रेजोनेंस के इन्वर्सली है तो किस पर, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप यानी प्लस आई और प्लस एम के। इतनी बात क्लियर है, बिल्कुल बढ़िया हो गया होगा पैसेज। तो बच्चों आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। Thank you.